हेलो गाइज वेलकम टो खर का खाना बेंच जोदी गाइज जैसे कि पेस्टिवर सीजन शुरू हो चुका है और त्योहार की बात आती हो तो कुछ मीठा खाने का मन करता है याने कि जब त्योहार आते हैं तो घर में स्वीट सरूर होते हैं और कोछे दिनों में नवरात्र भी शुरू होने वाले हैं तो इन सब को ठ्यान में रहते हुए मैं आज आपके लिए लेकर आई हूं कुछ ऐसी मीठी स्वातिश सी खी जिसको आप नवरात्र में भी खा सकते हैं यहां मैं बात कर रही हूं अंजीर की खी आप सब को तो पथा अंजीर के कितने भाइद होते हैं जैसे कि उसमें potassium, calcium बहुती rich मात्रा में होता है और अंजीर आपके blood sugar level को भी control करता है और आपकी bone density को भी improve करने में बहुत है तो इसी तरह से और भी कई भाइदे हैं अंजीर थाने के चले पिस पतापट से शुरू करते हैं इस yummy yummy खीर को बनाना लेकिन अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो please what are you waiting for अभी सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि मैं इसी तरह की yummy और helpful वीडियो आपके सामने जाते रहूंगी और पास मुझे पहला आइकन आ रहा है ना उसे पी जरूर प्रेस किजिए का ज जरूर बजनाएगी जानद जादा इसको शेर कीजिए का कॉमेंट जरूर कीजिए का कि आप सब का कॉमेंट बना बहुत अच्छा रगता है अच्छले अपर बटा मत सब्सक्राइब करते हैं और पढ़ते हैं अपने फिचर के तरह अंजीर की खीर बनाने के लिए यहां पंत्रा अंजीर लिए है यह मैंने ओवरनाइट भिका के रखती थी तो यह फूल के आप देख सकते हैं साइस में यह बड़ी हो गई है और इसके अलावा यहां मैंने चावल लिए है करीब दो टेबल स्पून के करीब चावल है यह मैंने आधा घंटा पहले पानी में भिक एक टेबल स्पून घी है यह स्वादर मुसार यानि अकॉर्डिंग टेस्ट चीनी लिए है जितना आपको मीठा पसंद हो आप उस अकॉर्डिंग चीनी ले सकते हैं और थुरसा यहां केसर लिया है तो चलिए फिर बराना शिरू करते हैं अब सबसे पहले मैं इसमें यह सा 7-8 केसर के स्ट्रैंड टाल दूँगी और इसमें यह हलका सब खुंगन पानी दाल तो तो इसको साईड में रख देते हैं और चलते हैं कैस की तरह अब सबसे पहले मैं यह दूद इसमें डाल दोंगी अब यहां मैंने इसमें दूद्ध पी टाल दिया है अब उबहा लाने तक मैं से बेट करेंगी जब तक कि उपाल आ रहा है हम दूसरी तरफ यह जो हम ने फिक लिए थे इसमें से इसमें छार फ़ांच बचा दूंगी और बाकी का मैं पेस्ट बना लूँगी यहां मैंने यह मिक्सी ले ली है इसमें मैं एक फिक के दो पीस करके डाल दूँगी तकि यह अच्छे से पेस्ट बन जाए इसका इतने फिक मैंने इसमें काटके डाल दिये हैं इनका मैं पेस्ट बना लूँगी और बाकी जो अंजीर हैं इन्हें मैं बचा लूँगी इन्हें मैं पादनी यूज करूँगी इसको भी मैंने ट्राइंड कर लिया है तो अच्छे से पिस चुका है इसको भी मैं ऐसे साइड में रख देती हूँ और बढ़ते हैं अपने गैस के तरफ अब यहाँ मैंने सबसे पहले एक खड़ाए रख ली है और फ्रेम को आन कर दिया है गड़ाए करम होने पर मैं इसमें एक घी डाल दूँगी घी मैल्ट होने पर मैं इसमें यह जो चावल दिये थे वो भी डाल दूंगी अब नहीं अच्छे से रोस्ट कर लेंगे यह दूर डाल दूंगी मैंने इसको और रड़ी बॉल कर लिया था दूर डालने के साथ ही मैं इसमें यह केसर वाले केसर वाला पानी भी डाल दूंगी यह जो इसकी स्ट्रेंग्स है यह भी इसमें डाल दूंगी फ्लेम को हाई कर दूंगी और इसको एक उबाल आने तक हम इसे इसी तरह छोड़ देंगे इसमें उबाल आ चुका है इसी के साथ मैं इसमें यह जो फेक का पेश बनाया था ना वो डाल दूंगी अब इसको अच्छे से हिला देंगे और अच्छे से इसको पकाएंगे फ्लेम को लो टू मेडिय में ही रखेंगे यह आप इसको देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी पहले से जादा थेख हो गई है और इसका कलर भी काफी अच्छा आया है बहुत क्रीमी सी लग रही है अब इस स्टेज में यह जो मैंने इलाची लेदी इसको मैंने क्रश कर लिया है यह इसमें डाल दूंगी आपको अगर इलाची का फ्लेवर पसंद नहीं है तो आप वह स्केप भी कर सकते हैं हिला लेंगे अच्छे से और साथ ही में मैं यहां इसमें चीनी भी डाल दूंगी जितना मीठा खाना आपको पसंद है आप वुस अकॉर्डिंग चीनी डालिए अच्छे से हिला लेंगे और साथ में जो भी मलाईस की जम रही है वो भी स्क्रैप करते रहेंगे इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता और बहुत क्रीमी भी बनती है खीर चले अब इसे low to medium flame में पकने देंगे और बीच बीच में हमें इसे चलाते रहना है अब ये खीर अच्छे से कोख हो गई है और इसमें काफी अच्छा कलर भी आया है मैंने बीच बीच में इसे हिला लिया था काफी थेक भी हो गई है यह यहां पर यह मैंने कुछ ट्राइफ्रूट्स बारिक चॉप कर लिए हैं इसे भी मैं डाल कूंगी अब अपने मन पसंद से कोई इसमें डाल सकते हैं और थोड़े से ट्राइफ्रूट्स मैंने बचा लिये हैं गार्निशिंग के लिए अब एक मिनट तक लोटू मीडियम में ही मैं इसे कोग करूंगी ताकि जो ट्राइफ्रूट्स आले हैं वह भी इसमें अच्छे से अबसर्व हो जाए आपने काफे सारे खीर ट्राइफ की होंगी लेकिन आप यह अंच्छे की खीर बनाईए अपने फैमली को खिलाईए फ्रेंड्स को खिलाईए यकीम माने सब को यह खीर बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है गाइस एक मिनट भी हो चुका है और यह खीर बनकर राड़ी हो गई है तो यहां मैं यह फ्लेम भी बन कर दूंगी चलिए अब हम इसे सर्व करते हैं अब इसको मैं यह सर्विंग बहुल में निकाल लूंगी अब इसकी कंसिस्टेंसे देख सकते हैं यह ठंडा होके और भी करड़ा हो जाएगा और लेकिन इसमें करल बहुत ज्यादा प्यार आया है और यह बहुत ज्यादा क्रीमी भी बनी है अब मैंने यह खीर सर्विंग बॉल में निकाल लूंगी है थोड़े से खीर बच गई थी तो मैंने इस गप में निकाल ली है डेकोरेशन के लिए मैं इसमें यहां थोड़े से ट्रैफ्रूट्स टाल तूंगी और जो यह अंजीर बचाय थे वह उसको भी मैंने यहां यह दो पीसिस में काट लिया है वह भी इसमें डाल दूंगी आप डेकोरेशन के लिए अपने हिसाब से कोई भी ड्रैफ्रूट्स अपने मन पसंद के ले सकते हैं और थोड़े से मेरे पास यहां यह रोस पैटल्स है वह भी इसमें डेकोरेशन के लिए डाल दूंगी लग रहा है ना देखके बहुत ही डिलिशियस है बहुत ही मज़िदार किये खीर बनी है आप इसे करम करम सेफ कीजिए या फिर फिर्च में रखे इसे बिलकुल चिल सफ कीजिए चॉइस इस यूर्स चले फिर में यह रेसिपी इस फेस्टिवल सीजन में आप सरु ट्राइ कीजिएगा और अपने कैस्ट को खिलाएगा अपनी फैमिल को खिलाएगा और इस खीर का आननद लीजिएगा तो चले फिर मुझे आप कॉमेंट सेक्शन में जरू बताएगा कि यह रेसिपी आपने